हाँ जी, राम राम जी, क्या हाल चाल आपके? उम्मीद करता हूं आप और आपका परिवार ठीक ठाक होगा। दोस्तों, HTET संबंधित धमाकेदार अपडेट आ गई है। HTET का रिजल्ट, एडिशनल रिजल्ट आया है। hbse ने ऑफिशियल वेबसाइट पे नोटिस जारी किया है। क्या कुछ है, अब जो बच्चे पास हुए हैं उनको hbse ऑफिस में बुलाया गया है और जो बच्चे एब्सेंट हो गए थे बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन के लिए उनको भी बुलाया है। और किस तरीके से क्या कुछ रहा है जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखते रहिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि आपको आने वाली हर अपडेट आपके मोबाइल पर बिल्कुल free ऑफ कॉस्ट मिलती रहे। तो हम अब hbse की ऑफिशियल वेबसाइट पे चलते हैं। दोस्तों, यहाँ से हम सर्च कर लेते हैं। क्या सर्च कर लेते हैं जी, hbse सर्च कर लेते हैं। ठीक है, hbse की आप ऑफिशियल वेबसाइट पे जाओगे, ये पहली ही ऑफिशियल वेबसाइट है दोस्तों। उसके बाद में आपको क्या करना है जी, यहाँ पे स्क्रॉल करोगे आप, यहाँ पर देखिए list of 1308 candidate level 2 for biometric verification in HTET 2023, list of 1014 candidate for biometric verification in HTET 2023, press note regarding HTET 2023 biometric verification schedule. तो यहां पर आपको क्लिक करना है। यहां पर दोस्तों बताया गया है, क्या बताया गया है कि हमने 2 और 3 तारीख को HTET का एग्जाम करवाया था, उसमें बहुत सारे लोगों का result late due to verification RLV दिखा लिखा हुआ दिखा रहा था। तो दोस्तों उनका रिजल्ट घोषित कर दिया है, तो घोषित किया गया है, जिनकी सूची बोर्ड वेबसाइट पर उपलब्ध है। परिणाम घोषित होने से पूर्व परीक्षार्थियों की बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन पूर्ण होना अनिवार्य है। दिनांक 1/1/2024 से 7/1/2024 तक सभी परीक्षार्थी बोर्ड मुख्यालय भिवानी में उपस्थित होकर अपनी बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन प्रक्रिया पूर्ण कर सकते हैं। तो दोस्तों, जिन बच्चों का RLV लिखा आया था उनका रिजल्ट आ गया है, उनकी लिस्ट वेबसाइट पे डाल दी गई है। उन सभी बच्चों को 1 जनवरी से लेकर 7 जनवरी के बीच में hbse बोर्ड में जाना है। ठीक है, ऑफिशियल बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन प्रक्रिया पूरी कर, पूरी करवाने के लिए। यहां पर बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन पहले भी हुई थी, 17 से 18, 21 से 22। इसके दौरान जो परीक्षार्थी बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन में अब्सेंट रहे थे, ऐसे 1014 परीक्षार्थी थे, उनकी सूची भी वेबसाइट पर डाल दी गई है। वो वे लोग भी 1 जनवरी से लेके 7 जनवरी के बीच में hbse ऑफिस में जा सकते हैं, अपनी बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन पूरी करवा सकते हैं। ठीक है, और यदि आप अब भी एब्सेंट रह जाते हो तो आपको दोबारा से मौका दिया जा सकता है, लेकिन आपको उसका चार्ज देना पड़ेगा, पैसे देने पड़ेंगे। ठीक है, आपको अपना ओरिजिनल एडमिट कार्ड है वो लेकर जाना है और अपना कोई पहचान पत्र है फोटो युक्त वो आपको साथ में लेके जाना है, ठीक है। और अब आपको लिस्ट देखनी है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 1308 कैंडिडेट की लिस्ट ये रही, 1014 कैंडिडेट की लिस्ट ये रही। तो ये तीन नई अपडेट अभी आई थी दोस्तों, जस्ट 5-7 मिनट हुए हैं, ठीक है। तो जिन भी साथियों का इसमें नाम है आपको एक मौका दिया जा रहा है, आप इस बार मिस मत कीजिएगा। और ये एडिशनल रिजल्ट आपका आ गया है। आज की इस बेहतरीन वीडियो में इतना ही, धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का समय शुभ रहे। और यदि आप HTET के ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो आप जुड़ सकते हैं, मेरे पास व्हाट्सअप कर दीजिएगा।